नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। जो बच्चे थर्मल पावर प्लांट से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं या फिर सूरतगढ़ के आसपास से है, तो Suratgarh thermal power plant में अप्रेंटिसशिप के लिए फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर लीजिए। कौन-कौन सी ट्रेड की कितनी सीटें हैं मैं आपको बताऊंगा। अभी अप्रेंटिसशिप के लिए मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, क्यों ज़रूरी है, क्योंकि रिसेंटली एक ऑर्डर आया था जहां अप्रेंटिसशिप को एक वर्ष के एक्सपीरियंस में काउंट किया जाएगा। यानी एक वर्ष की अप्रेंटिसशिप है तो एक वर्ष का एक्सपीरियंस आपका काउंट होगा। यानी अब आपके लिए यूँ समझ लीजिए कि एक ही सर्टिफिकेट दो जगह काम कर सकता है। यानी अगर किसी वैकेंसी में आईटीआई प्लस अप्रेंटिसशिप मांगा जाएगा तब भी आपको बेनिफिशियरी रहेगा, और अगर कहीं पर आईटीआई प्लस वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा जाएगा तब भी आपके लिए अपॉर्चुनिटी रहेगी। यानी एक ही सर्टिफिकेट से दो जगह आप एलिजिबल हो जाएंगे। सो अगर आपने अप्रेंटिसशिप अभी तक नहीं किया तो ज़रूर करें। लेकिन एक समस्या होती है, अप्रेंटिसशिप ना केवल एक ही बार होती है। तो यदि आप एक बार अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं ना तो अब दोबारा यहाँ पर अप्लाई मत करना, क्योंकि ये डीजीटी भारत सरकार से आता है, सर्टिफिकेट आता है, एग्ज़ाम और वो सब पूरी प्रोसेस रहती है, तो पूरा ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर सीटें कितनी है और लास्ट डेट कितनी है मैं आपको बता दूं। लास्ट डेट पहले तो कम थी, अब एक्सटेंड किया है। 30 मार्च 2024 लास्ट डेट है अप्लाई करने की। 30 मार्च 2024। अप्लाई कहाँ से करना है? एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पर जाकर आपको अप्लाई करना है। इसके बहुत सारे वीडियोस बने हुए आपको मिल जाएंगे, है ना, कि अप्रेंटिसशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो आपको बहुत सारे वीडियो इस पर आ जाएंगे, आप कर देना। या फिर इंटरनेट पर अपने जो भी ब्राउज़र है उसमें एनसीवीटी एमआईएस सर्च करना आ जाएगा और वहाँ पे अप्रेंटिसशिप के लिए आपको लॉगिन के लिए कहा जाएगा। वहाँ से फिर आपको चूज करना है, इस्टेब्लिशमेंट चूज करना बोलते हैं, यानी स्थापना, संस्थापना कुछ भी बोल दो, वो आपसे चूज करवाएंगे। तो वहाँ पर आपको Suratgarh thermal का चयन करना है, ठीक है ना। Suratgarh super thermal power station Suratgarh, ये आपको वहाँ से चयन करना है। किसकी कितनी सीटें हैं आ जाओ इस पर एक नज़र डाल देते हैं। कोपा यानी Computer की जो होती है आईटीआई, उसके लिए 10 सीटें हैं। याद रखना कोपा वालों की अप्रेंटिसशिप 2 साल की होगी। Electrician की 11 सीटें हैं, यानी Electrician के 11 बच्चों को यहाँ पर लिया जाएगा। और इलेक्ट्रॉनिक्स के 2 सीट यहाँ पर है और फिटर वालों के लिए भी 2 सीटें हैं, यानी टोटल 25 बच्चों को अप्रेंटिसशिप करवाई जाएगी। पैसे भी मिलेंगे और इतना मिलेगा कि लगभग आपका खर्चा उतने में पर्याप्त होगा। 8000 रुपये के आसपास मिलेंगे दो वर्ष आईटीआई वालों को, फिटर, इलेक्ट्रॉनिक्स, Electrician, इन तीनों को। कोपा वालों को थोड़े से कम मिलते हैं, लगभग सतहत्तर सौ रुपये के आसपास आपको मिलेंगे। तो जितने भी एलिजिबल बच्चे हैं अब अप्लाई कर दीजिए और मौके का फ़ायदा उठाइए। अपडेट इतना ही था, छोटा सा, बस ज़रूरी भी था मुझे लगा, क्योंकि ग्यारह बच्चे तो कम से कम सर्टिफिकेट हासिल करें। अब और ज़्यादा अप्रेंटिसशिप का महत्व बढ़ गया, इसलिए मैं कह रहा हूँ। ठीक, वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।